स्टार्ट। वैश्विक स्तर पर गेहूँ की आपूर्ति में भारत की हिस्सेदारी बढ़ाना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस कथन को सही साबित करता है कि भारत दुनिया को खाद्यान्न उपलब्ध करा सकता है। एक अनुमान है कि इस वर्ष भारत एक करोड़ टन निर्यात करा सकता है। निस्संदेह इसका एक प्रमुख कारण रूस का यूक्रेन पर हमला है। महत्वपूर्ण केवल यह नहीं कि यूक्रेन संकट के कारण दुनिया भर में भारतीय गेहूँ की मांग बढ़ रही है, बल्कि यह भी है कि हमारे किसान निजी कंपनियों को गेहूँ बेचना पसंद कर रहे हैं। इसकी वजह यह है कि निजी कंपनियाँ उन्हें न्यूनतम समर्थन मूल्य से अधिक दाम दे रही हैं। किसान निजी कंपनियों को गेहूँ बेचना इसलिए भी पसंद कर रहे हैं क्योंकि उन्हें उस असुविधा का सामना नहीं करना पड़ रहा है जिसे आम तौर पर सरकारी मंडियों में करना पड़ता है। पंजाब और हरियाणा में तो निजी कंपनियों के बीच गेहूँ खरीदने की होड़ का लाभ भी किसानों को मिल रहा है। इस स्थिति पर न केवल किसान नेताओं को और।
गौर करना चाहिए, बल्कि उन राजनीतिक दलों एवं संगठनों को भी जिन्होंने कृषि कानूनों के खिलाफ माहौल बनाया और किसानों को गुमराह कर उन्हें धरना प्रदर्शन के लिए उकसाया। कम से कम अब तो उन्हें यह समझ आना चाहिए कि कृषि कानून किसानों के भले के लिए थे और उनका अंध विरोध करके कुल मिलाकर किसानों का अहित ही किया गया। यदि कृषि कानून वापस नहीं लिए गए होते तो शायद आज किसान कहीं बेहतर स्थिति में होते। किसी को इसकी अनदेखी भी नहीं करनी चाहिए कि भारत सरकार तीनों कृषि कानूनों की विसंगतियों को दूर करने के लिए तैयार थी। सरकार के इस नरम रुख के बाद भी किसान नेता जिद पर अड़े रहे कि इन कानूनों की वापसी से कम कुछ मंजूर नहीं।